हेलो गुड मॉनिंग जोहार मैं संज है और आप देख रहे हैं न्यू ज़ार केन चलिए जानते हैं आज की मुख्यों 25 बड़ी ख़बरों को परतिनुक्त सब भी अधिकारियों और पुलीश कर्मियों को अवशक दिसानरदेश दिया किया र्यांची के धुरवा इस्थित जैसीय अस्टेडियम में होने वाले मैच को लेकर 2000 से जादा पुलीश कर्मियों तैनात किये गए हैं इनमें 4 IPS, 29 DSP, 500 पुलीश पद अधिकारी सामिल हैं इसके अलवा 1500 अतरिक्त पुलीश बलो की तैनाती अस्टेडियम के आसपास की गई है सुरक्षा की जिम्यदारी सम्हानने वाले सब भी पुलीश अधिकारियों और जावानों को सनिवार को SSP और उपाइक्त की और से ब्रीफिंग किया किया SSP की सौरकॉसल ने बता है कि मैच को लेकर अस्टेडियम के हर विंग में कड़ी सुरक्षा की बंदोबस्त किया गया है मैच के दोरान पुलीश को खुद भी पूरी तरह से डिसिप्लीन में रहना होगा इसको लेकर ब्रीफ किया गया है उन्होंने का है कि अस्टेडियम की आसपास सभी ड्रोब गेट बनकर तयार हो चुके हैं इन ड्रोब गेट से ही अस्टेडियम में वैसे लोग को जाने की इजाज़त मिलेगी जिनके पास टिकट और पास होगा ब्रीफिंग के दोरान सभी शुरक्षा कर्मियों को या असपश्ट किया गया है कि किसी भी हाल में दर्सको द्वारा कोई भी समागरी नहीं ले जाने देना है पानी के बोतल सही दूसरे पे पदार्थ भी अंदर ले जाने की इजाज़त नहीं होगी दर्सको को तीन लेयर की सुरक्षा घेरे से गुजर कर अस्टीडियम के अंदर परवेस मिले का सभी सुरक्षा गेट पर उनकी प्रोपर रूप से चेकिंग की जाएगी आरकिष्टरा देखकर लोट रही नबालिक से गैंगरेब बहला फुसला के रिल्वेस्टीशन के पास ले गए दुसकर्म के सभी आरोपी गिरबतार रात में आरकिष्टरा देखने आई नबालिक से साथ यवकों ने दुसकर्म किया घटना लातिहार जीले की सदर थाना छेतर की है जहां रेलवे स्टीशन में शुकुरबार की रात आर्किश्रा देकर लोट रही एक नाबालिक युवती के साथ युवकों ने मिलकर सामहिक दुसकर्म किया जानकारी कानुशा नाबालिक युवती अपने घर से आर्किश्रा जाकर सिकायद बर्च कराई, पुलीस ने तौरित कारवाई करता हुए सामहिक दुसकर्म में सामिल सभी शाथ आरोपियों को गरपतार कर लिया है इधर पुलीस पुरिता को इलाज के लिए सदर अस्पताल में भरती कराया मेडिकल जाच के बाद पुरिता को परिशनों को बाल विभा के मामले में जार्खन अवल केंद्रिय ग्री मंतराले के डेमोग्राफिक सेंपल सर्वे की रिपोर्ट, खनी संपदा से परिपूर्ण जार्खन को देश का सबसे अमीर राज्य कहा जाता है, बाल विभा के मामले में देश पहले नंबर पर है, राश्ट्रिय अ अस्तर पर एक दस्मलो नौ फिजदी बेटियों की साधी 18 साल की उम्रे से पहले साधी हो जाती है जबकि जारिखन में याकडा पांच दस्मलो आठ फिजदी है केंद्रे ग्रीमांदुराले के हालिया डेमोग्राफिक सेंपल सर्वे में यतत्त शामने आया है सेंपल सर्वे क के मताबिक केरल में 18 साल से कम उम्रे की बेटियों की साधी नहीं होती है जबकि जारिखन में 5.8 फिजदी लड़कियों की साधी युवा होने से पहले हो जाती है राज में जितने बाल विवा होते हैं उनमें से 7.3 पर 30 ग्रामीन इलाकों में जबकि 3 फिजदी सहरी छेत्र मौसम की तिर्शी नजर बनी हुई है लकनों में सिरीच के पहले मैच में बारिस ने अपना असर दिखा था और अब रांची में होने वाले दूसरे मैच में भी इसकी दखल देखने को मिल सकती है आज 9 अक्टूबर को रांची में सिरीच का दूसरा मैच खिला जाना है ले प्राबरी करने के लिए उतरेगी सिखर धवन की कपतानी में टीम इंडिया पहले मैच में मिली करीबी हार सी उबरने की उमीद करेगी अब भारतिय टीम का ये प्रियास सफल होगा या नहीं ये टीम के प्रदर्सन के अलाबा मौसम पर भी निर्भर करेगा लकनों में क्योंकि मौसम विभा का अनुमान है कि आज रविवार को दिन के दूसरे हिस्से में बारिस हो सकती है खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसी रिक्वेस्ट है कि अगर आप चानल को सस्क्राइब नहीं की है तो प्लीस चानल को सस्क्राइब करके वैल अकन प्रिस कर दे जिससे आपको जारकन की हर शोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंसता रहे चलिए बढ़ते हैं खबरों की आप बाबुलान मरांडी ने हेमंतु सुरेन को बताया भ्रष्ट चार का पुसक राज़िपाल से की सियम को बर्खास्त करने की मांग जारकन के पूरों मुक्यमंत्री और भारती जानता पार्टी भाजपा के नेता बाबुलान मरांडी ने प्रदेश के मुक्या हेमंतु सुरेन को ब्रष्ट चार का पुसक बता है उन्होंने रज्ञपाल से मांगी है कि वे भ्रष्टाचार में लिप्त मुक्यमंतरी हमन्तौ सुरेन को बर्खास्त करे जार्खन विधान सभा में बाजपा के नेता बाबूलान मरांडी ने सनिमार को प्रीश क़ुट कान्फरेंस करके मोकेमंतरी हेम्नत सोरेन को करडगरे में खाड़ा किया, उन्हों ने कहा ہے कि झारकन मुक्ती मोर्चा जहम्मो की आगवाई में चल रही या सरकार भ्रेष्टा चार में आकंठ डोबी है कहाए कि या सरकार जितने दिन रहेगी झारकन राज्य का उतना ही ज़्यादा नुक्षान होगा, उन्होंने कहा है कि राज़ को शरकार नहीं बिचोलिये चला रहे हैं, मुखेमंत्री अवास बिचोलियों का वास बन गया है, पदधिकारियों से बिचोलिये ही बात करते हैं, ट्रांसफर पोस्टिंग, टिंडर का मोलभाव वही करते हैं ज़्यारकन में एक लाग काई नामी, NSPM का मास्टर माइंड, उमेस गिरी चढ़ा पुलिस के हंथे, हत्या, फिरोती, अपहरन, लोट पार्ट, एबं फाइरिंग कर दसत फैलाने जैसे संगीन अपराधों को अंजाम देने वाले, न्यू सससर जोहे पिपुल्स मोचा, NSPM संग के मास्टर माइंड, उमेस गिरी उर्फ, उमेस पांडे को आकिरकार गिरीडी पुलिस ने बगोदर थाना इलाके के 20 माइल जंगल से गिरपतार कर लिया है, उमेस गिरी का आतंक ना सिर्फ जारकनबल की बंगाल तक फैला हुआ है, यही कारण है कि उमेस गिरी पर हजारी गिरीडी स्पी अमेत्रेनों ने सनिवार को पपरवाटान इस्थित नए समहर न्याले में प्रेशवारता करिया जानकार दी, गिरीडी स्पी अमेत्रेनों ने बता है कि बदमास उमेस गिरी को गिरीडी पुलिस बगोदर थाना इलाके के 20 माइल जंगल से गिरपतार किया ह इसके पास से पुलिस ने दो देसी कट्टा आठ एमेम का नौ पिस कार्थूस, साथ दस्मलो पैरसट एमेम का चार कार्थूस के अलावा पांच मबाइल बरामत किया है। पुलिस की मौजूद्गी में दुमका की युवती का हुआ अन्तिम संसकार, जर्मुंडी की युवती मारूती कुमारी की हत्या के विरोध में शनिवार खो भालकी गाउं के लोगा गुस्सा फूट पड़ा, आकुरोश्रितों ने शौक को बीस सड़क पर खाट पर रख कर तीन घंटेक लिद्धूं का भागलपूर मार्ग जाम कर दिया। एंबुलेंस के साथ जर्मुंडी जो है बीडियो, फुलेश्वर मुर्मु और सीयो, राजकुमार प्रसाद भी गाउं पहुँचे थे, साओ देखते ही चितकार मच गई, हर कोई युवती के एक जलक देखने के लिए, जो है तूट सपड़ा, गाउं में मातम छागया, कि राज़ी के जया सीय क्रिकेट स्टेडियम में किया गया है, राज़ी के सदर अनुमंडल दनदिकारी, दीपक दूबे ने महातमा गांधी, में रोड मार्ग में अलबर्टे का चौंक से सुझाता चौंक होते हुए, राज़ंदर चौंक तक तथा इस मार्ग की दोनों और 200 मेटर की दोरी तक 1244 निसधग्या लागू कर दी है, या निसधग्या आज 9 अक्टूबर की सुभा 6 बजे से 10 अक्टूबर की सुभा 6 बजे तक परभावी रहेगी, 9 अक्टूबर यानि आज राज़ी के जया सीय में अंतराश्री एक दिवसी किर्केट मैच भारत बनाम द सतरकता को लेकर निसधग्या लागू की गई है, जारी आदेश में कहा गया है कि अस्पताल जा रहे है, मरेच के 7-7 जा रहे है व्यक्तियों, विद्धाले एबं महा विद्धाले जाने वाले छातर चातराओं, हाट बजार, होटल, दुकान आए व्यक्तियों, बरात, साव रोड पर निकलना या चलने की मना ही होगी। वर्तमान में सहर्थाना चेतर की कांदू मोहला में किराय के मकान में पूरे परिवार के साथ रह रहे हैं। वर्तमान में परिवार के साथ रहे हैं। उन्होंने जारकन में ब्रच्टा चार पर भी सीयम हेमन्तो सोरेन को घेरा साती सीयम हेमन्तो सोरेन से इस्थिपे की मांगी। उन्होंने मिर्तक की मां को दो लाक रुपे की साहतरासी दी। उन्होंने कहा है कि जिस तरह से पहले की दो घटनौ में भाजपा की और से 28-28 लाक रुपे दिये गए। उनके परिवार को भी यारासी प्रदान की जाएगी। बरनाग गाउंकी है जहां पप्पू तूरी नाम के सक्स दौरा पतनी के अवैद संबंद के श्रंदे में अपनी चार्व साल की बेटी को जिंदार जलाने का माम लाया है। मामले में पुलिस ने आरोपी पिता को गिरापतार कर लिया है। जहां पर प्रात्मी कुपचार के बाद बच्ची की गंभीर इस्तिती को देखतो हुए बहतर इलाज के लिए रिम्स राफर किया गया है। रिम्स में इलाजरत बच्ची की इस्तिती गंभीर बनी हुई है। इधर लोहर दंगा पुलिस मामले की जांच और आगे की कारवाई में जूट गई है। अपना नियंतरन खो दिया जिससे वाप पर अड़ गई। पुलिस घायलों से पूचताच कर रही है और ड्राइवर की तलास की जा रही है। वन डे किरकेट मैच को लेकर आज 9 अक्टूबर को ट्राफिक रूट में बदलाव की अग्या है। दूसरे जिला से आने वाले वहान सवार को तै अस्तान पर रोकने के लिए ड्रोप केट लगाए गए हैं। ग्यारा जगों पर पार्किंग की वास्ता है जमसेतपूर, चायबासा, खुंटी, सिम्डेगा से आने वाले वहान सवार को तो पुदाना रिंग रोड के रास्ते प्रोजेक्ट भवन होते धुरुआ गोलचकर और संधोमस अस्कूल होते हुए परभातारा मैदान तक जा स इसके अलवा मैच समापती के बाद सालिमार बजार, मौसी बाडी, गोलचकर, एचेसी गेट, बिरसा चौंक, हीनो चौंक और आजंदर चौंक के रास्ते में अचानक वाहन सवार की संख्या बढ़ जाने से यातायात परभावित होता है ऐसे में ट्राफिक पुलिस की और स गंतब तक जा सकते हैं इदर खतरे को भाबते हुए जिला प्रसासान ने लोगों को घर खाली करने का आदेश दिया है साथे विस्थापितों को घर और दो कठा जमिन दिलाने का विस्वास दिलाया है अस्थाने लोगों ने बता है कि चानन सहिद मदन सही कब उतर खोपी सहिद अने टोले गंगा कटान की चपेट में हैं पलामु में हाइवा की चपेट में आया पोकलेन ओपरेटर हुवी मौत अस्टोन माइस में हाइवा की चपेट में आने से पोकलेन ओपरेटर की मौत हो गई है घर टना नोडीहा बजार थाना चेतर के मनन दोहर की है घटना के सूचना मिलने के बाद मेधनिनगर टाउन थाने की पुलिस घटना अस्तल पर पहुंची और साओ को पोश्ट माडम के लिब भेच दिया इसके बाद ओपरेटर के परिजनों का बयान दर्ज कर आगी की गाररवाई की जा रही है ओपरेटर के नाम निरेंजन कुमार है, छतरपूर थाना छेतर के कव अल का रहने वाला है बताय जा रहा है कि चार महा पहले उनकी शादी हुई थी मिली जानकारी के अनुसा निरेंजन सनिवार को अपनी ड्यूटी पर तनाथ था और पोकलिन से कुछ दूर खड़ा था, इसी दोरान हैवा की चपेट में आ गिया इस थानी लोगों ने बताया है कि निरेंजन कुमार को कमर और चाती में गंभीर शोट लगी थी घटना की ततकाल बाद में निराय मेडिकल कॉलिज एंड होस्पिटल पहुँचा गया जहां डॉक्टरों ने उसे बृत्त घोसित कर दिया घटना के बाद परिजनों का रोरो कर बुरा हाल है अमित अगरवाल को एडी ने विसेस अदालत में किया पेस साथ दिनों के मिली रिमान रांची में होगी पूचताच कोलकता के चर्चित कारोबारी अमित अगरवाल से अगले साथ दिनों तक एडी के जोनल कारेले में पूचताच होगी सनिवार को एडी ने गिरपतार कारोबारी अमित अगरवाल को कड़ी सुरक्षा व्यास्था के बीच एडी की विसे इस अदालत में पेस किया जिसके बाद एडी ने अदालत से जो कारोबारी अमित अगरवाल से पूछ दाज के लिए 10 दिनों की रिमांड की मांगी हलाकि अदालत ने सिर्फ साथ दिनों की रिमान किया उधी मांजूर की अमित अगरवाल को एडी की टीम ने रांची एरपोर्ट से सुकुरवार की राद गिरपतार किया था गोड़ा से टाटा नगर के बीच चलेगी सपताहिक ट्रेशन 22 अक्टूबर से सुबारमब दिपवाली से पहले जार्खनवासियों को रेलवे बोट की और से तौफा मिला है रेल्वे बोड ने गोड़ा टाटानगर के बीच सब्ताहेक ट्रेन जलाने करने लिया है इस ट्रेन का उधगाटन 22 अक्टूबर को किया जाएगा इसके बाद टाटानगर रेल्वे स्टेशन से सुम्वार और गोड़ा रेल्वे स्टेशन से मंगलवार को खुलेगी रेल्वे बोर्ड ने इस सबताहिक ट्रेन की टाइम टेबल भी जारी कर दी है, रेल्वे क्यानुशार गोड़ा स्टेशन से परतेक मंगलबार को दिन के 12 बच के 40 मिनट पर खोलेगी, हंसडिहा, मंदार हिल, बारहट, भागलपूर, जमालपूर, क्यूल, जाजा, जसेडी, चितरन, जन, धनबाद, बोकारो, अस्टिल सिटी होते हुए टाटानागर अगले दिन सुभा 6 बच के 40 मिनट पर पहुँचेगी, वही टाटानागर अस्टेशन से परतेक सो मार कुदोपहर, एक बच के 40 मिनट पर खोलेगी, और दूसरे दिन सुभा 7 बच के 20 मिनट पर ग अलान किया है, सड़क एबं परिवहन मंत्री नितीन गड़करी ने सनिवार को कहा है कि जारकन राजिक के पलामो जीले में राश्ट्री राजिमार्ग एनेच 49 को विक्सित किया जाएका, इसके ताथ पलामो जीला में जब भोगुगाउं से सांखा गढ़वा रोड को फोर इस राश्ट्री राजिमार के चावड़ी करन के बाद शांखा, सुपवा, पड़वा, मेधनी नगर, चियांकी, हिरसा, पोलपोल और भोगु में सड़क फोरलेन हो जाएकी इससे इन इलाकों के दोनों और से बसे गाउं को और भी जादा फायदा होगा तो ये थी आज की जारकन के टॉप बड़ी खबरे, इसी तरह जारकन की हर चोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप मारे चानल, न्यूज जारकन चानल को सस्क्राइब करके बैल अकन प्रिस कर दिजे, जिससे आपको जारकन की हर चोटी बड़ी खबर का अपडेट आप